हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पार्थ और आप देख रहे हैं AQUA GYAN THERAPY। दोस्तों आज के जो वीडियो का टॉपिक है वो तो आपको शायद थंबनेल देखकर ही पता चल गया होगा कि आज का इस वीडियो में किस बारे में डिस्कस करूंगा, मगर फिर भी मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ आज के इस वीडियो में किस बारे में डिस्कस करूंगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि how to construct a fish farm. हाँ दोस्तों, कैसे आप एक मछली पालन के लिए अच्छा और सुइटेबल तालाब तैयार कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ज़्यादा बात ना करते चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, यानी कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए। दोस्तों अगर आप फिश फार्मिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका एक बेसिक और पहला रिक्वायरमेंट क्या होगा, क्या तालाब की रिक्वायरमेंट होगा। मान लीजिए आपके पास तालाब नहीं है तो आप किसी के तालाब को लीज में लेकर फिश फार्मिंग कर, करेंगे, मगर मैं इस बारे में बोलूँगा नहीं। आज का आज का इस वीडियो में बहुत बोलूँगा कि अगर मान लीजिए आपके पास जगह है और वहाँ पर आप मछली का तालाब कंस्ट्रक्ट करके वहाँ से आप मछली पालन यानी कि फिश फार्मिंग करना चाहते हैं, यानी कैसे आप मछली का तालाब को अच्छे से कंस्ट्रक्ट कर पाएंगे यानी कि तैयार कर पाएंगे, वो मैं आज, आज आपको बताऊँगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों एक अच्छा और एक मछली के लिए सूटेबल तालाब को तैयार करने के लिए आपको बहुत सारे बात को ध्यान में रखकर चलना पड़ेगा। उसका जो पहला पॉइंट आता है क्या है, वो है साइट सिलेक्शन। मतलब आप, आप मछली पालन के लिए एक अच्छे जगह की सिलेक्शन करना। ठीक है, सो पहले बताता हूँ साइट सिलेक्शन के बारे में, कैसे अच्छा एक अच्छा एक जगह को आप सिलेक्ट करेंगे मछली पालन के लिए। मछली साइट सिलेक्शन के लिए आपको पहले पॉइंट में पहले पॉइंट एक है जो आपको ध्यान में रखना होगा, वो क्या है कि वो जो वो जो साइट यानी कि जो जगह को आपने सिलेक्ट किया वो ज़्यादा उचले हिस्से पर नहीं हो, यानी कि ज़्यादा हिली एरिया पर नहीं हो, वो थोड़ी निचले हिस्से पर हो। ये है पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट है क्या है, उसका जो जलधारण क्षमता है वो जो है वो अच्छा हो, वहाँ पर जलधारिता जो है वो वो अच्छा हो। ठीक है, और तीसरा पॉइंट जो है वहाँ वहाँ पर आपको ध्यान में रखना होगा, जिस जगह पर आप जो आपका पॉन्ड है वो कंस्ट्रक्ट करेंगे वहाँ वहाँ का साइड से मान लीजिए कोई नले हो या नदी हो बहकर जा रहा हो जिसका वाटर पॉल्यूटेड है, ऐसे जो कंडीशन में आपको उस साइड में आपका पॉन्ड कंस्ट्रक्शन करना नहीं है। मान लीजिए वहाँ से जो पॉल्यूटेड वाटर है वो जा रहा है और उस वाटर आपका पॉन्ड में रिस कर चला आएगा और, और, और आपका पॉन्ड का जो एनवायरनमेंट वो भी पॉल्यूटेड कर देगा। ठीक है दोस्तों, ये गया तीसरा पॉइंट। आप आप दोस्तों अगर मान लीजिए ये तीस ये, ये तीन पॉइंट आपका ठीक है, यानी कि आपका पॉजिटिव है, आप ये तीन पॉइंट आपका आप देखकर पता चल गया कि ये तीन पॉइंट मेरे उस जगह पर है, तो उसके बाद आप आगे बढ़िए। उसके बाद आपको क्या करना है, वहाँ का वहाँ का आपको मिट्टी का टेस्ट करना है, यानी कि वहाँ का जो सॉइल है वो कैसा है वो आपको टेस्ट करना है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसलिए इसके लिए आपको जहाँ पर आपने उस साइट को सिलेक्ट किया है वहाँ पर आप चार से पाँच फीट तक गड्ढा करेंगे और उस गड्ढे के सबसे निचले हिस्से से आप मिट्टी को निकालेंगे और उस मिट्टी को आप चेक करेंगे कि उसमें सैंड, क्ले और जो सील्ड है उसका परसेंटेज कैसा है। यही तीन मिलकर ही मिट्टी का जो जलधारण क्षमता है वो निर्धारण करता है। ठीक है, अगर मान लीजिए सैंड का परसेंटेज फोर्टी परसेंट है तो वो सही है, अगर मान लीजिए सील्ड का परसेंटेज थर्टी परसेंटेज है तो वो सही है, और जो क्ले का परसेंटेज वो भी थर्टी परसेंट है तो सही है। यानी कि जो Four is to three is to three में रेशियो में जो सैंड, क्ले और सिल्ट का जो फॉर्मेशन है तो अच्छा है, वो जो वो अच्छा जलधारण क्षमता युक्त वो एक तालाब है। तो वहाँ पर आप आपका तालाब खुदवा सकते हैं। आप इसको आपको टेस्ट करना पड़ेगा, इसको आप टेस्ट कर सकते हैं, किसी भी लेबोरेटरी में टेस्ट कर सकते हो, या फिर आप इसको आप घर में ही टेस्ट कर पाएंगे। कैसे वो अगर आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर दीजिए और एक डेडिकेटेड वीडियो ले आऊँगा इसके बारे में कि आप कैसे घर में आपका जो मिट्टी है वो टेस्ट कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, सो आपका मिट्टी ठीक है, आप क्या करेंगे, आपका मिट्टी भी ठीक है और पहला जो तीन पॉइंट मैंने बोला वो भी ठीक है। सो उसके बाद आपको आगे बढ़ना चाहिए कि हमारा मिट्टी भी ठीक है और वो जो तीसरा थ्री पॉइंट मैंने बोल दिया वो भी सही है, वो भी करेक्ट है। उसके बाद आपको आगे बढ़ना चाहिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, तालाब खुदवाएंगे। तालाब खुदवाएंगे मतलब क्या, तालाब का शेप और साइज को ध्यान में रखकर आपको तालाब खुदवाना पड़ेगा। तो दूसरा पॉइंट में जो आ जाएगा वो क्या हुआ, तालाब का साइज और शेप के बारे में बोलूँगा। ठीक है, सो दूसरा पॉइंट में आपका तालाब का जो शेप होगा, तालाब का शेप हमारा aquaculture यानी कि fish farming के लिए रिकमेंड किया जाता है रेक्टेंगुलर तालाब, यानी कि जिसका लंबाई ज़्यादा हो, चौड़ाई उस लंबाई से कम हो। ठीक है, और इसका जो परसेंटेज होता है, उसका परसेंटेज होता है वन इस टू टू, यानी कि मान लीजिए उसका चौड़ाई, चौड़ाई अगर वन, वन मीटर होगा तो उसका लंबाई होगा दो मीटर। ठीक है, उसका डबल होगा। सो ये है मछली का पॉन्ड का जो शेप है। अब मछली का मछली जो पॉन्ड का जो साइज, वो साइज कैसे आप कंस्ट्रक्ट कर, कर पाएंगे। मिनिमम हमारा जो यहाँ पर मछली पालन के लिए मिनिमम जो साइज है उसका साइज हम रिकमेंड करते हैं हाफ एकड़ से ऊपर का तालाब आप तैयार कर पाएंगे आपको मछली पालन के लिए, और वो सूटेबल भी है। मगर ये जो है वो स्पीसीज डिफरेंस है, डिफरेंस डिफरेंस है। जैसे मान लीजिए आप आईएमसी में, आईएमसी में आपको, आपको बड़ा जगह चाहिए, उसके हिसाब से अगर मान लीजिए कैटफिश का कल्चर करेंगे उसके हिसाब हिसाब से आपको छोटा छोटा जगह चाहिए। इसलिए मछली के स्पीसीज का स्पीसीज का डिफरेंस डिफरेंस में आपका जो तालाब का साइज है वो डिफरेंस होता है। सो दोस्तों ये गया हमारा पॉन्ड का जो साइज और शेप के बारे में। अब दोस्तों हमारा जो तीसरा पॉइंट आ जाता है वो क्या है, वो है डायरेक्शन ऑफ द पॉन्ड, यानी कि पॉन्ड का डायरेक्शन किस दिशा में होगा। हमारा चार दिशा है, आपको हमको पता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। हमारा जो यहाँ पर पॉन्ड का डायरेक्शन होगा वो हम जो उसका जो लंबाई है, यानी कि हमारा तो रेक्टेंगुलर पॉन्ड होगा, रेक्टेंगुलर पॉन्ड जिसका लंबा लंबाई हम रखेंगे पूर्व से पश्चिम तक। क्यों रखेंगे दोस्तों, इसके पीछे बहुत सारे बायोलॉजिकल कारण है और बहुत सारे फिजिकल भी कारण है। उसका बायोलॉजिकल कारण क्या है, जो हमारा सूरज है वो पूर्व में उगता है और पश्चिम में ढलता है। सो हमारा जो पूर्व से लेकर पश्चिम तक अगर हमारा तालाब का डायरेक्शन होगा वहाँ होगा तो, तो वहाँ पर जो, आ, जो मिनी जो मैक्सिमम जो सनलाइट है वो हमारा जो तालाब में पड़ेगा। सो वहाँ का जो नेचुरल प्रोडक्टिविटी होगा वो वो डेवलप्ड होगा। नेचुरल प्रोडक्टिविटी मतलब क्या दोस्तों, वहाँ पर जो फाइटोप्लैंक्टन और जू प्लैंक्टन का जो परसेंटेज होगा वो बढ़ेगा।
इसलिए ही हमारा यहाँ पर रेक्टेंगुलर तालाब को ईस्ट से वेस्ट तक उसका जो लंबाई है वो रखने के लिए रिकमेंड किया जाता है। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों ये आ गया हमारा डायरेक्शन के बारे में। उसके बाद दोस्तों चौथा पॉइंट आ जाता है पॉन्ड का डेप्थ क्या होगा, यानी कि डेप्थ ऑफ द pond क्या होगा। उसका जो डेप्थ होगा, डेप्थ पॉन्ड का डेप्थ पॉन्ड का हिसाब से, यानी कि मछली का जो साइज के हिसाब से हम डिफरेंस करेंगे। यहाँ पर पहला मान लीजिए आप नर्सिंग नर्सरी पॉन्ड में छोटे साइज के मछली छोड़कर, मतलब स्पॉन छोड़कर वहाँ पर फ्राई का प्रोडक्शन करेंगे, तो वहाँ पर आपका जो मछली जो पॉन्ड का साइज होगा वो भी छोटा होगा और उसका जो वाटर डेप्थ है वो डेप्थ भी कम होगा। सो वहाँ पर वाटर डेप्थ मेनली साढ़े चार से पाँच फीट तक रखा जाता है या फिर चार से पाँच फीट तक रखा जाता है। और उसके बाद हमारा जो दूसरा पॉइंट पॉन्ड है वो है रेयरिंग पॉन्ड। रेयरिंग पॉन्ड में हम क्या करते हैं, फ्राई से फिंगर लिंक का उत्पादन करते हैं। उस पॉन्ड का भी हमारा जो डेप्थ है वो भी हम चार से साढ़े चार या पाँच पाँच फीट तक रख सकते हैं। मगर हमारा हम आज जो बात करेंगे हमारा जो पॉन्ड है वो स्टॉकिंग पॉन्ड के बारे में बताएंगे। ठीक है, हमारा जो स्टॉकिंग पॉन्ड का डेप्थ है दोस्तों वो रिकमेंड किया जाता है साढ़े पाँच से लेकर छः फीट तक। साढ़े पाँच से लेकर छः फीट मतलब क्या, आप मान लीजिए आपका तालाब का जो नीचे से आपका जो डाइक है वहाँ का जो लेवल है वो मान लीजिए आप दस मान लीजिए आठ फीट तक है। वहाँ पर आपका फुल्ली जो कल्चर पीरियड है उस कल्चर पीरियड में यहाँ पर रिकमेंड किया जाता है वो आपका जो वाटर लेवल है वाटर लेवल आपको साढ़े पाँच से छः फीट तक मेंटेन करने करने के लिए रिकमेंड किया जाता है। अगर ये मेंटेन करेंगे तो आपका जो पॉन्ड के लिए सूटेबल है। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों आपका जो पॉन्ड का जो वाटर डेप्थ होगा वो कितना होगा, वो साढ़े पाँच से लेकर छः फीट तक रखना पड़ेगा water depth fully in culture period. ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जो फिफ्थ पॉइंट में आता है दोस्तों पॉन्ड इंजीनियरिंग, मतलब कि तालाब खुदवाने के लिए आपको पॉन्ड में किस किस और, और किस किस चीज़ों की ध्यान में रखकर आपको पॉन्ड खुदवाना है। पह, पहला जो पॉन्ड इंजीनियरिंग में आता है आपको इनलेट और आउटलेट का ध्यान में रखना होगा। इनलेट क्या है दोस्तों, इनलेट मतलब जहाँ से आप जहाँ से आप पानी को आपका पॉन्ड में ले आएंगे, यहाँ यानी कि जहाँ से आप पानी को प्रवेश करें कराएंगे आप आपका पॉन्ड में, उसको हम इनलेट करेंगे। और आउटलेट करेंगे हम दोस्तों जहाँ से आप, आपका जो पॉन्ड का पानी है उसको आप बाहर ले जाएंगे, उसको हम आउटलेट करेंगे। ठीक है दोस्तों। तो पहले आप जब पॉन्ड आप जब तैयार करेंगे तो पहले आपको जो पॉन्ड इंजीनियरिंग में आपको ध्यान में रखना होगा इनलेट और आउटलेट के बारे में। और दूसरा जो बात आता है पॉन्ड इंजीनियरिंग में दोस्तों, आपको ध्यान में रखना होगा पॉन्ड का स्लोप। स्लोप मतलब किसका स्लोप दोस्तों, पॉन्ड का स्लोप मतलब पॉन्ड का जो डाइक होता है उसका स्लोप, स्लोप को आपको नज़र में रखना होगा। ये जो डाइक होता है इसको आपको ऐसे सीधे सीधे ऐसे खड़ा करके तैयार करना नहीं है, इसको स्लोप में ऐसे स्लोप में करके तैयार करना है, क्योंकि ऐसे आप जब स्लोप में तैयार करेंगे जो पानी का जो हाइड्रोलिक प्रेशर होता है उस हाइड्रोलिक प्रेशर से आपका जो डाई है वो तोड़ वो टूट सकता है। मगर आप अगर आप स्लोप में आप तैयार कर, करेंगे तो वो जो डाई है वो नहीं टूटेगा, वो ज़्यादा हाइड्रोलिक प्रेशर ले पाएंगे। सो आपका पॉन्ड का जो डाई है वो टूटने का कोई चांस ही नहीं आता। ठीक है दोस्तों। सो आपको पॉन्ड इंजीनियरिंग में इस इन्हीं चीज़ों की जो ध्यान में रखकर पॉन्ड को कंस्ट्रक्शन करना। मगर आप इस पॉन्ड इंजीनियरिंग के अंदर बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक आ जाता है। मैं आप लोग के लिए दोस्तों इस पॉन्ड इंजीनियरिंग से ही रिलेटेड और भी डिटेल्स में एक वीडियो ले आऊँगा कि आपको क्या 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 ऐसे छोटे छोटे चीज़ों की ज़रूरत है पॉन्ड कंस्ट्रक्शन करने के लिए। इसके लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो ले आऊँगा। दोस्तों ये क्या कुछ बेसिक पॉइंट जो आपको ध्यान में रखकर आपका जो तालाब यानी कि पॉन्ड है आपको कंस्ट्रक्शन करना होगा। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों दोस्तों ये क्या है कुछ बेसिक पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना ही होगा आपका जो तालाब है वो तैयार करने के लिए। ठीक है, और मैं लास्ट में दोस्तों यही बोलूँगा कि आप खुद का तालाब तैयार करना चाहते हैं यानी कि पॉन्ड का कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो तो, तो आपका जो पास में जो बीडीओ ऑफिस है तो आपका आपका वहाँ का बीडीओ ऑफिस में जाए और वहाँ पर जो फिशरीज का ऑफिसर्स है उनके साथ बात कीजिए कि क्योंकि दोस्तों हमारा पॉन्ड कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत सारे स्कीम्स ऐसा है जो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करते हैं। हाँ, मुझे ऐसा पता है दोस्तों हमारा जो पॉन्ड, अगर आप कोई नए फार्मर है और आप पॉन्ड पॉन्ड का कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट वो पॉन्ड का कंस्ट्रक्शन के सिक्सटी परसेंट तक खर्चा और जो हमारा स्टेट गवर्नमेंट है फोर्टी परसेंट तक खर्चा उठाते हैं जो हमारा पॉन्ड कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन के लिए। ऐसे ही बहुत सारे और भी स्कीम्स आ गया है हमारा। कुछ दिन पहले तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जो लॉन्च लॉन्च हुआ है उसके बारे में आप जाकर फिशरीज ऑफिसर के साथ बात कर सकते हो और भी डिटेल्स जान सकते हो। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो को मैं ज़्यादा बड़ा नहीं करूंगा, आज का इस वीडियो यहीं तक। अगर दोस्तों आज को आज का ये वीडियो आपको पसंद है तो दोस्तों आज आज का इस वीडियो में एक लाइक कर दीजिए और वीडियो में कमेंट कर कर दीजिए और और हमारा वीडियो को शेयर कर दीजिए। और एक बात दोस्तों, अगर इसके बाद जो वीडियो आने वाले हैं किस बारे में आप चाहते हैं वो आप नीचे कमेंट कमेंट कर दीजिए, तो उसके बाद जो इसके बाद जो वीडियो मैं उस बारे में ही ले आने की कोशिश करूँगा। ठीक है दोस्तों। और एक लास्ट बात है, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे लाल वाले बटन को दबाकर। सो दोस्तों तब तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अच्छे रहना, अच्छे काम करना, धन्यवाद।